दोस्तों आज हमारे पास आ चुका है Bosch कंपनी की तरफ से एक पार्सल और इस पार्सल के अंदर एक, एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के द्वारा बनाया गया एक स्मार्ट स्क्रू ड्राइवर है, जो कि सभी टेक्नीशियन और सभी लोगों के पास एक ना एक होना ही चाहिए। तो आज हम इस बॉक्स को ओपन करके देखेंगे कि इसके साथ साथ हमें और क्या-क्या भेजा गया है। तो जल्दी से इस बॉक्स को मैं ओपन कर लेता हूं और आप लोगों को दिखाता हूं कि कौन सा मॉडल जो है हमारे पास ये स्क्रू ड्राइवर भेजा गया है। तो बॉक्स कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे और इसका नंबर भी आप देख सकते हो, Bosch professional cordless screwdriver visual sense feel, जो कि गो सीरीज का वर्जन टू ये स्क्रू ड्राइवर है। और इसके अंदर क्या क्या फीचर्स है सभी आपको इसी वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं इसको खोल लेता हूं और खोलने के बाद इस बॉक्स के अंदर क्या क्या कंटेंट है और क्या क्या सामान है इसके अंदर वो एक बार हम देख लेंगे, उसके बाद ही हम इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो इस बॉक्स को अगर हम बात करें इस बॉक्स की, तो बॉक्स काफ़ी अच्छे से पैक किया गया है और जो सील है दो तीन जगह पे सील लगा हुआ है ताकि ये हमें पता चले कि ये कहीं पे भी इस्तेमाल नहीं हुआ है, हमारे पास ही आके इस्तेमाल होंगे। और इसका जो सीरियल नंबर वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है, जो कि ये सेकंड जनरेशन का हमारा स्क्रू ड्राइवर है, कॉर्डलेस स्मार्ट स्क्रू ड्राइवर। चलिए मैं इसको ओपन करते ही देख सकते हो, सबसे पहले तो बॉक्स के अंदर ये रखा हुआ है ये हमारा स्क्रू ड्राइवर, और स्क्रू ड्राइवर के ऊपर हमारा यहाँ पे प्लास्टिक का कवर से इसको चढ़ा हुआ है ताकि ये हमारा डैमेज ना हो। और उसके साथ ही साथ जो Bosch टूल का क्वालिटी हमें बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छे से देखने को मिल रहा है। अगर इसकी वज़न की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो 307 ग्राम इसका वज़न है। तो कितना इसका अच्छा क्वालिटी है आपको देखने से ही पता चल गया होगा इसका वज़न। तो मैं इस स्क्रू ड्राइवर को रखता हूँ साइड में और उसके बाद देखता हूँ कि इस बॉक्स के अंदर और क्या-क्या सामान हमें मिलता है। देखिए इसके अंदर दो हमें बिट मिलता है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त क्वालिटी का बिट आपको देखने से ही पता चलेगा। जब भी आप इस बिट के ज़रिए कोई भी स्क्रू को निकालोगे या लगाओगे तो उस समय ये बैंड नहीं होगा, काफ़ी अच्छे से चलेगा। तो इसको भी टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा बाद में। इसको साइड में रखता हूँ और उसके बाद देखता हूँ और क्या-क्या हमें मिलता है। देखिए इस बॉक्स के अंदर एक इस तरीके का आपको प्लास्टिक का देखने को मिल जाएंगे इस स्क्रू ड्राइवर को कैरी करने के लिए। तो इसको भी मैं रखता हूँ साइड में। और उसके साथ साथ इसके अंदर मिलता है एक आपको चार्जिंग कॉर्ड भी मिल जाते हैं, जो कि यूएसबी से माइक्रो यूएसबी आपको पोर्ट देखने को मिल जाएंगे। और इसका भी क्वालिटी प्रीमियम क्वालिटी है, आपको कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं करने पड़ेंगे और इसको चार्ज करने के लिए।
उसके बाद हमें और क्या क्या मिलता है इस बॉक्स के अंदर देख लेते हैं। देख सकते हो इसकी केस मिला है एक, और इस केस की अगर बात करें तो इस केस का भी बहुत ही अच्छा क्वालिटी है। अगर आप चाहते हो इस टूल को यानी कि स्क्रू ड्राइवर को कहीं पे भी आप कैरी करना चाहते हो तो बहुत ही आसानी से इस बॉक्स के जरिए आप कैरी कर पाओगे, क्योंकि इस बॉक्स का भी क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर ये हाथ से गिर भी जाए तो भी ये ख़राब नहीं होंगे या टूटेगा नहीं, इतना अच्छा इसका क्वालिटी है। तो इसको भी मैं रखता हूँ साइड में और देख लेता हूँ इसके अंदर हमें और क्या क्या मिलता है। उसके अंदर कुछ यूज़र गाइड और manual भी हमें देखने को मिल जाती है। यहाँ पे एक बुक भी मिल जाती है, बड़ा सा बुक। इसके अंदर सभी फीचर्स के बारे में लिखा हुआ है कि इस स्क्रू ड्राइवर को आप किस तरीके से कैसे और इसका torque वगैरह के बारे में सारे कुछ जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों हमें और कुछ पेपर वर्क देखने को मिल जाती है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो जिसके अंदर लिखा हुआ है गारंटी कार्ड, यानी कि अगर आप इस टूल या Bosch का कोई भी टूल आप मार्केट से परचेस करोगे तो आपको एक गारंटी कार्ड मिलेगा और आपको लिखा रहेगा कि आपके टूल के साथ कितने दिन का और कितने मंथ का Warranty और गारंटी मिलेगा। तो ये मैं रख देता हूँ। उसके साथ साथ और एक काम का यहाँ पे डायरेक्टरी दिया है जहाँ पे लिखा हुआ है सर्विस सेंटर डायरेक्टरी, यानी कि अगर आपका Bosch टूल के अंदर कोई भी गड़बड़ी हो, सिर्फ इसी टूल की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आपके पास Bosch का कोई भी मॉडल का टूल है, अगर उस टूल को सर्विसिंग कराना चाहते हो तो आपने नज़दीकी जो सर्विस सेंटर है वो कहाँ पे है आपको इसे डायरेक्टरी के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो काफ़ी ये अच्छा स्टेप लिया है Bosch वालों ने, उनने उन्होंने ये ये भी मेंशन कर दिया है कि आपके नज़दीकी कहाँ पे जो है सर्विस सेंटर इनका अवेलेबल है, तो जाके आप वहाँ से अपना जो टूल है उसको सर्विस करा पाओ। तो इन सब चीज़ को मैं साइड में रखता हूँ और उसके बाद हम बात कर लेंगे इसके जो मेन फीचर्स है उसके बारे में, क्यों ये बहुत ही अच्छा है सभी टेक्नीशियन के लिए जो भी रिपेयरिंग का काम करते हैं। तो उसको टीवी को खोलने के लिए काफ़ी समय लगाना पड़ता है स्क्रू ड्राइवर से। तो अगर आप इस smart screwdriver से आप निकालोगे और लगाओगे तो काफ़ी अच्छे से आप निकाल या लगा सकते हो। तो यहाँ पे कुछ गम लगा हुआ है इसको स्टिक करने के लिए, तो मैं इसको छुड़ा देता हूँ। ये कोई इशू का बात नहीं है, ये सभी में लगाया रहता है इसको बॉक्स के अंदर सही सलामत रखने के लिए। तो इसका सबसे ज़्यादा जो खासियत ये है कि यहाँ पे देखिए एक नॉब लगा हुआ है जिसको घुमा के आप इसका torque कम या ज़्यादा कर सकते हो। मान लीजिए आप जो है टीवी का जब स्क्रू आप खोलोगे उस समय अगर आपको ज़्यादा torque की ज़रूरत हो तो आप यहाँ पे आके सेट कर सकते हो, और जब आप टीवी का स्क्रू को लगाने जाते हो तो उसके लिए हमें कम torque वाला जो हमें स्पीड चाहिए तो आप घुमा के इस तरीके से कर सकते हो। इसमें क्या होगा, आपका जो स्क्रू का जगह है जहाँ पे लगता है वो जगह टूटेगा नहीं। अगर हम बात करें हमारे पास जो पहले एक स्क्रू ड्राइवर था उसके ज़रिए जब लगाने जाता था तो क्या होता था कि वो फार फाड़ फूर के हमारा जो जगह है ख़राब हो जाता था। लेकिन इस स्क्रू ड्राइवर के अंदर वैसा नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर आपको एडवांस इंटेलिजेंस वाला आपको torque Management System भी दिया गया है। इस तरीके से अपना जो torque है उसको सेट करके आप अपने हिसाब से काम कर सकते हो। उसके बाद इस स्क्रू ड्राइवर का दूसरा जो फीचर्स है कि आप इसको दोनों मोड में इस्तेमाल कर सकते हो, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों तरफ आप इस्तेमाल कर सकते हो। मान लीजिए आपको कोई भी स्क्रू को खोलना है तब भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, और अगर आपको लगाना है तब भी आप इस्तेमाल कर सकते हो।
यहाँ पे जो स्विच है, इस स्विच को जब ऊपर करोगे तो हमारा स्क्रू खुलेगा और जब उसको नीचे साइड करोगे तो हमारा स्क्रू है जो लगेगा।
तो इस तरीके से आप एंटी क्लॉक और क्लॉकवाइज आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हो। उसके बाद इस smart screwdriver का तीसरा जो फीचर्स है वो है कि मान लीजिए आपको बीट को लगाना है, लगाने के बाद आपको कहीं पे भी आपको प्रेस करना है, इस तरीके से प्रेस करोगे तो ये घूमने लग जाएगा। तो मैं इसको खोलता हूँ, देखिए अगर यहाँ पे एक बटन भी दिया गया है इसको एक्टिवेट करने के लिए, लेकिन आप ऐसा जगह पे काम कर रहे हो कि आपको डर लगा है इसको हम प्रेस करेंगे तो क्या होगा कि हमारा जो खराब हो जाएगा या स्क्रू जो है टूट जाएगा। तो आप क्या कर सकते हो, इस तरीके से आप प्रेस करोगे तो ये घूमने लग जाएगा। देखिए घूम रहा है। अगर इसको हम ऊपर कर देंगे तो ये एंटी क्लॉकवाइज घूमने लग जाएगा। देखिए ये काफ़ी अच्छा फीचर्स लगा है। उसके बाद इसका चौथा जो फीचर्स है, यहाँ पे एक बटन भी दिया गया है। इस बटन के जरिए आप अपने स्क्रू को यानी कि इसको घुमा सकते हो इस साइड, और एंटी क्लॉकवाइज भी आप इसको घुमा सकते हो। तो ये था दोस्तों इस smart screwdriver का मेन मेन फीचर्स। तो इसके जरिए आप कितना हेवी काम कर सकते हो अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाऊंगा कि कितना इंच तक ये स्क्रू को अपने वुड के ऊपर प्रेस करके लगा सकता है और कितना इंच तक ये अच्छे से काम कर पाता है। इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो अगर आपको किसी को भी इस स्क्रू ड्राइवर को परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप परचेस कर सकते हो। smart screwdriver का जो चार्जिंग पॉइंट है आपको दिखाना भूल गया था, यहाँ पे देखिए इसका जो चार्जिंग पॉइंट है आप यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो अगर आपके पास कोई भी मोबाइल का चार्जर है या आपके पास कोई भी एक एम्पेयर और फाइव वोल्ट का चार्जर है, उससे भी आप इसको चार्ज कर सकते हो। लगभग आपको एक या डेढ़ घंटा से दो घंटा समय लगेगा इसको फुल चार्ज होने के लिए। और ये कितना दिन जाएगा ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितना लोड इसके ऊपर दे रहे हो, उसके ऊपर डिपेंड करके ये हमारा जो बैटरी का चार्ज है वो जाएगा। लेकिन आपको ये बता देता हूँ कि ये काफ़ी अच्छा जो बैटरी बैकअप भी दे देता है और 3.7 वोल्ट का इसके अंदर लिथियम आयन बैटरी लगा हुआ है, इसलिए आपका जो बैटरी बैकअप है काफ़ी ज़बरदस्त आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, हम आपको फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसका एक्सपेरिमेंट वीडियो लेकर। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, तब तक के लिए wish you all the best.